नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि अगर आप देश के किसी भी कोने में रहते हैं और आप किसान कार्ड बनवाना चाहते हैं या किसान कार्ड बनवा रखा है किसी भी बैंक से, तो आप इस वीडियो के माध्यम से देखिए किसानों के लिए बड़ा तोहफा। एक तरफ तो कांग्रेस की सरकार ने कहा था कि हम सभी किसानों का 10 दिन में कर्जा माफ़ करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे आपकी बात आगे तक पहुंच सके और किसानों का कर्ज माफ़ हो सके। दोस्तों बहुत से किसानों जिन्होंने सहकारी बैंकों से लोन ले रखा उनका माफ़ भी हुआ, लेकिन बात यह आती है उन किसानों का क्या होगा जिन्होंने राष्ट्रीयकृत या प्राइवेट बैंकों से कर्ज ले रखा है। बहुत से किसानों का कमेंट में कहना है कि कम से कम उन सभी किसानों का दो दो लाख रुपए तो कर्ज माफ़ किया जाए, लेकिन ऐसा ना करके सरकार की तरफ से अब देखिए कि अब अपात्र किसानों को भी बिना ब्याज के मिलेगा फसली ऋण। देखिए, सहकारी मंत्री उदयलाल आंजना ने मंगलवार को कहा कि फसली ऋण से जुड़े करीब साढ़े तीन लाख अवधि पार कृषि जो ऋणी किसानों को भी फसली ऋण प्रदान किया जाएगा। इतना ही नहीं, ऋण माफी के अपात्र इन किसानों को अब शून्य परसेंट ब्याज दर पर फसली लोन मिल सकेगा। उदयलाल आंजना ने बताया कि ऐसे सभी किसान जो ऋण माफी में अपात्र थे और उन्होंने समय पर अपना फसली ऋण चुका दिया था, अब उन्हें अब फसली ऋण दिया जा रहा है। लेकिन कई किसान ऐसे थे जो ऋण माफी में अपात्र थे तथा उन्होंने अपना फसली ऋण देरी से चुकाया था, वे अवधि पार श्रेणी में आ गए थे। ऐसे किसानों को भी अब फसली ऋण मिल सकेगा। दोस्तों इतना ही नहीं, ये फसली ऋण बिना ब्याज शून्य परसेंट ब्याज पे मिलेगा। दोस्तों आंजना ने बताया कि 16 अप्रैल से प्रारंभ हुए खरीफ सीजन के फसली ऋण में अब तक तेईस लाख उनासी हजार किसानों को सात हजार तीन सौ इक्कीस करोड़ रुपए का फसली ऋण का वितरण किया जा चुका है। उन्होंने बताया कि इस वर्ष लगभग तीन लाख नए किसानों को भी फसली ऋण दिया जा रहा है। खरीफ सीजन में फसली ऋण इकतीस अगस्त तक वितरित होगा। ये थी हाल ही की लेटेस्ट अपडेट। आपका kisan credit card का कर्ज लोन माफ़ी पर क्या कहना है वो कमेंट में बताएं। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए जिससे आपकी बात आगे तक पहुंच सके। धन्यवाद मित्रों।